राम राम किसान भाइयों, Marwadi mandi bhav में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आपका समय बर्बाद न करते हुए फटाफट शुरुआत करते हैं आज राजस्थान की कुछ बड़ी अनाज मंडियों के ताज़ा भाव। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को कर दीजिए अभी से ही लाइक। जोधपुर की मंडी से आज हम शुरुआत करेंगे। जोधपुर की मंडी में आज गंवार बिका है उनतालीस सौ रुपये, जवार बिकी है इकतीस सौ रुपये, मूंग बिके हैं बहत्तर सौ रुपये, चना बिका है चार हज़ार पिचहत्तर, सरसों बिकी है बावन सौ और जोधपुर की मंडी में रायड़ा बिका है चार हज़ार, मोट बिके हैं पैंतालीस सौ से लेके छप्पन सौ चालीस तक। बीकानेर की मंडी की बात करें किसान भाइयों तो बीकानेर की मंडी में मूंगफली बिकी है पाँच हज़ार रुपये, तिल बिके हैं चौरासी सौ रुपये, सरसों बिकी है चार हज़ार, मूंग बिके हैं चौहत्तर सौ रुपये और मोट बिके हैं बीकानेर की मंडी में पैंतालीस सौ से लेके सत्तावन सौ रुपये तक। नोखा मंडी की बात करें किसान भाइयों तो नोखा की मंडी में मूंग बिके हैं आज सात हज़ार रुपये के लमसम और मूंगफली बिकी है छियालीस सौ पचास से लेके पाँच हज़ार तक, गंवार बिका है छत्तीस सौ अस्सी रुपये तक, जीरा बिका है नोखा की मंडी में पंद्रह हज़ार दो सौ दस, मेथी बिकी है चवालीस सौ ग्यारह, तिल बिके हैं बानवे सौ। अब बात करते हैं नागौर की मंडी की तो किसान भाइयों नागौर की मंडी में आज मूंग बिके हैं पिचहत्तर सौ से लेके सतहत्तर सौ रुपये तक, मोट बिके हैं पाँच हज़ार रुपये, गंवार बिका है अड़तीस सौ रुपये, जीरा बिका है चौदह हज़ार सात सौ पचास, इसबगोल बिकी है छियासी सौ रुपये और तिल बिके हैं छियानवे सौ रुपये। वहीं किसान भाइयों डेगाना की मंडी की बात करें तो डेगाना की मंडी में आज बाजरा बिका है अट्ठारह सौ से लेके इक्कीस सौ रुपये तक, जो बिके हैं सत्रह सौ सॉरी उन्नीस सौ बीस रुपये तक और मूंग बिके हैं सात हज़ार से लेके छिहत्तर सौ के बीच डेगाना की मंडी में और मोट बिके हैं पाँच हज़ार, जीरा बिका है पंद्रह हज़ार से लेके सात हज़ार के बीच। वहीं मेड़ता सिटी की मंडी की बात करें तो मेड़ता सिटी में आज मूंग बिके हैं सात हज़ार के लमसम, गंवार बिका है उनतालीस सौ रुपये, जवार बिकी है तीन हज़ार बीस रुपये तक और श्री गंगानगर की मंडी में गंवार बिका है छत्तीस सौ बासठ, मूंग बिके हैं इकहत्तर सौ सत्तर, नरमा बिका है तिरपन सौ इक्यावन, सादुल शहर की मंडी में सरसों बिकी है चार हज़ार अड़तालीस, गंवार बिकी है अड़तीस सौ तिहत्तर, नरमा बिका है तिरपन सौ, कपास बिकी है पचपन सौ पचपन, मूंग बिके हैं छिहत्तर सौ तैंतीस रुपये। वहीं किसान भाइयों हनुमानगढ़ की बात करें तो हनुमानगढ़ की गोलूवाला मंडी में सरसों बिकी है उनतालीस सौ इकहत्तर रुपये, गंवार बिका है सैंतीस सौ छिहत्तर, नरमा बिका है चौवन सौ पचास, मूंग बिके हैं चौहत्तर सौ साठ और मोट बिके हैं सत्तावन सौ पचास। और नोहर की मंडी की बात करें तो नोहर मंडी में गंवार बिका है अड़तीस सौ चौंसठ, कपास बिकी है चौंसठ सौ तीस, मूंग बिके हैं चौहत्तर सौ साठ और मोट बिके हैं सत्तावन सौ छियानवे। तो ये थे राजस्थान की कुछ बड़ी अनाज मंडियों के ताज़ा भाव। किसान भाइयों आज हमें इतने ही मंडियों के भाव मिले हैं, फिर भी आपके मन में कोई सवाल हो या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।